हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं कि अगर आपके कंप्यूटर में आ चुका है वायरस और उसकी वजह से आपका कंप्यूटर या तो लैग कर रहा है या फिर वो स्लो चल रहा है, तो दोस्तों कैसे आपको सभी चीज़ का सोल्यूशन मिलेगा, कैसे सारा वायरस रिमूव होगा, तो इसके बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये बात करते हैं कि ये वायरस एक्चुअली में आता कैसे है। अगर आप कोई वायरस वाली चीज़ को डाउनलोड नहीं कर रहे हो तो कैसे आ जाता है वायरस। तो दोस्तों आपने कई बार देखा होगा कि आप जब कंप्यूटर पर सफरिंग कर रहे होते हो, ब्राउजिंग कर रहे होते हो, तो आप किसी ऐसी वेबसाइट को जब ओपन करते हैं जिसकी वजह से क्या होता है, दो तीन पॉपअप विंडोज और सामने आ जाती हैं, मतलब कि दो तीन लिंक और ओपन हो जाते हैं। तो वहां से क्या होता है दोस्तों, धीरे से क्या होता है, वायरस आपके कंप्यूटर में कर जाता है एंटर। और जब वो एंटर करता है तो उसका सीधा अटैक कहाँ पे होता है, हमारे कंप्यूटर की वर्चुअल मेमोरी पर। और उस पर अटैक होने की वजह से वहां पर आपके पीसी में बन जाती हैं कैचे फाइल्स, जंक फाइल्स या फिर टेम्परेरी फाइल्स, जिससे क्या होता है हमारे पीसी पर लोड पड़ता है और पीसी स्लो होना धीरे धीरे स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों लेकिन आज की वीडियो में आपको पूरा सोल्यूशन बताऊंगा, कैसे इन सभी फाइल्स को डिलीट करना है, कैसे वायरस को रिमूव करना है। और अगर इससे बात नहीं बनती है तो एंड में एक और चीज़ बताऊंगा कि एक एंटीवायरस बताने वाला हूं जो कि 14 डेज का फ्री ट्रायल है, तो उसका यूज करने के बाद तो 100% ही आपके कंप्यूटर में से सारे का सारा वायरस हो जाएगा रिमूव। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, डिटेल से देखिएगा, तभी आपको समझ आएगा पूरी डिटेल में। तो दोस्तों देखिए अभी हम यहाँ पर मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं और मैं आपको यहाँ से बताने वाला हूँ वन बाय वन सारे स्टेप को। तो ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर चले जाना है अपने यहाँ पर सर्च बार में और यहाँ से हमें सर्च करना है रन। तो आपको यहाँ पर लिखना है आर यू एन रन और इस पर करना है ओके। तो ठीक है, जैसे आपने यहाँ पर ओके किया और आपको सबसे पहला यहाँ पर क्या लिखना है, क्लीन एम जी आर। ठीक है, जैसे आपने लिखा इसको आपने कर देना है ओके। ठीक है, तो जैसे आप इसे ओके कर देंगे तो देखिए आपके सामने ऐसी पॉपअप विंडो आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से आपका ये है डिस्क क्लीनअप। ठीक है, तो यहाँ से आप इसको डिस्क को क्लीन करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे जब भी हम किसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं या फिर कोई चीज़ अगर हमारे यहाँ पर इंस्टॉल करते हैं तो हमारी जाती है सी ड्राइव में। तो हमें यहाँ पर सी ड्राइव पर रखकर इसको कर देना है ओके। और देखिए यहाँ पर जितनी भी टेम्प्रेरी फाइल्स जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होंगी, थंबनेल्स वगैरह जो एक्स्ट्रा होंगे वो यहाँ पर आपको यहाँ पर कर देने हैं ओके। ठीक है, और यहाँ पर लिखकर आ रहा है are you want to permanently delete this file, तो आपको कर देना है डिलीट फाइल्स। ठीक है, तो देखिए जैसे ही हमने यहाँ पर डिलीट किया तो ये कुछ सेकंड्स में यहाँ पर डिलीट हो गई। तो सबसे पहली कमांड ये थी जो आपको यहाँ पर करना है क्लीन एम जी आर। ठीक है, तो सेकंड चीज़ के बारे में अब हम बात करते हैं। आपको फिर से यहीं पर जाना है सर्च बार में और आपको रन पर जाना है और आपको यहाँ पर करना है प्री फेच। ठीक है, तो यहाँ पर आपको करना है प्री फेच और इसके बाद आपको कर देना है ओके। ठीक है दोस्तों, जैसे हमने यहाँ पर देखिए प्री फेच किया तो यहाँ पर बहुत सारी कोई फाइल्स आ गई, ई एक्स ई फाइल्स हैं जो कि हमें यहाँ पर ज़रूरत भी नहीं है, वो यहाँ पर बैक एंड में काम कर रही हैं। तो ये जो सारी फाइल्स होंगी इन्हें आपको यहाँ से कर देना है डिलीट। क्या करना है, कंट्रोल ए शिफ्ट डिलीट और एंटर, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पर किया तो देखिए यहाँ पर जो फाइल्स डिलीट होने वाली थी वो डिलीट हो गई, जो चाहिए थी वो यहाँ पर रह गई है, ठीक है। तो सेकंड चीज़ आपको कर देनी है ये वाली, ठीक है। और थर्ड चीज़ हमें यहाँ पर क्या करनी है, हमें फिर से यहाँ पर सर्च बार में जाना है, रन पर जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको लिखना है ट्री और उसके बाद करना है ओके। तो देखिए इसको ओके करने के बाद आपको कुछ भी यहाँ पर दिखाई नहीं देगा, ये कुछ सेकंड्स में ही वर्क हो जाएगा। मतलब कि जितनी भी और डायरेक्टरी फाइल्स या फिर ई एक्स आई फाइल्स होंगी वो ये एक सेकंड में ही यहाँ से डिलीट कर देगा। फिर से बताता हूँ आपको, यहाँ पर जाकर सर्च बार में रन पर जाना है, यहाँ पर सिंपली लिखना है ट्री और उसके बाद करना है ओके। तो देखिए जैसे इसने क्या किया, यहाँ पर एक सेकंड भी नहीं लिया, यहाँ पर फटाफट से कर दिया सारी फाइल्स को डिलीट, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई सारी। और उसके बाद फोर्थ चीज़ आपको क्या करनी है, यहाँ पर फिर से जाना है, यहाँ पर जाने के बाद रन पर और आपके यहाँ पर जाना है परसेंटाइल टेम्प और उसके बाद फिर से परसेंटाइल, उसके बाद करना है ओके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो सारी चीज़ यहाँ पर टेम्परेरी फाइल्स आ चुकी हैं, तो यहाँ पर आपको ये भी डिलीट करनी है। आपको करना है control A, shift delete and enter, ठीक है। तो जो भी इसको चाहिए होंगी फाइल्स वो ये यहाँ पर रख लेगा और जो इसने डिलीट करने वाली होगी वो वहाँ से हो जाएंगी डिलीट, ठीक है। तो आपको ये सारी जो चार चीज़ें हैं वो आपको यहाँ से इसे करना है अगर आपके कंप्यूटर स्लो चल रहा है, वायरस आ रहा है, ठीक है। तो और लास्ट में आपको कौन सी चीज़ करनी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब मान लीजिए आपने ये सारी चीज़ों को कर लिया, लेकिन अब भी आपको लग रहा है कि आपके कंप्यूटर में है वायरस, आपका कंप्यूटर फिर भी स्लो चल रहा है, तो आपको एंटीवायरस से इसे स्कैन करना पड़ेगा। तो वो कौन सा फ्री एंटीवायरस है वो मैं आपको यहाँ से बताता हूँ। देखिए आपको जाना है क्रोम ब्राउजर पर और वहाँ पर आपको सर्च करना है मालवेयर बाइट्स। जैसे मैंने ही पहले ही यहाँ पर सर्च किया हुआ तो मैं इस पर करता हूँ ओके। तो देखिए जैसे हमने इस पर ओके किया दोस्तों, यहाँ पर हमारे सामने फर्स्ट लिंक ही आ चुका है मालवेयर बाइट्स डॉट कॉम। तो हमें इसको कर लेना है ओपन, ठीक है। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो इसका इंटरफेस है वो जैसे आप अभी यहाँ पर देख रहे होंगे ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ से लिखा हुआ है कि आपको करना है स्टार्ट Free Download, हमें कर देना है इस पर क्लिक, ठीक है। तो दोस्तों देखिए जैसे हमने यहाँ पर Free Download पर क्लिक किया तो हमारे सामने ये इंटरफेस अभी ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है thanks for downloading the 14 day trial. तो 14 डे के लिए ये बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों जैसे अब आपने स्क्रीन पर यहाँ पर देख लिया था कि ये जो एंटीवायरस है मालवेयर बाइट्स, ये यहाँ पर फ्री है 14 डेज के लिए। तो दोस्तों अगर आप 14 डेज के लिए इसे यूज़ करते हैं, इसे इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल करने के बाद आप इसे सारे सिस्टम को स्कैन कीजिए। स्कैन करने के बाद जो भी आपके सामने वायरस होंगे वो ये उसे डिटेक्ट कर लेगा और उसके बाद आपको उसे क्लीन कर देना है, तो आपका पीसी अच्छे तरीके से चलने लगेगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी पूरी वीडियो जो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता था। तो दोस्तों एक स्पेसिफिक एंटीवायरस तो मैंने आपको ये बता दिया, लेकिन आपको यहाँ पर और भी कई एंटीवायरस अवेलेबल हैं। अगर आप यहाँ पर गूगल पर जाकर सर्च करेंगे फ्री एंटीवायरस फॉर पीसी, तो दोस्तों आपके सामने सबसे पहले यहाँ पर आ जाएगा W W dot A V G dot com, इसे भी हम इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। अवास्ट का एंटीवायरस हमारे सामने आ जाएगा W W dot Avast dot com. तो दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर हैं, अवीरा डॉट कॉम हो गया। तो दोस्तों ये जो सारे सॉफ्टवेयर है ना दो तीन, ये आपको पहले फ्री ट्रायल में मिल जाएंगे, तो आप फ्रीली इन्हें यूज़ कर सकते हैं, मालवेयर बाइट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ों को यूज़ करने से आपके कंप्यूटर से आप वायरस को ऑटोमेटिकली रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये सब करने के बाद भी आपको आती है कोई प्रॉब्लम, मान लीजिए आपका पीसी फिर भी स्लो ही चल रहा है, तो उसका क्या मतलब हो सकता है कि आपके कंप्यूटर में कोई हैवी वायरस आ चुका है। तो दोस्तों उसे करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप विंडोज़ नहीं कर लीजिए, मतलब अपना सारा डाटा है उसे फॉर्मेट कीजिए और उसके बाद विंडोज़ न्यू कर लीजिए, ठीक है। जब आप न्यू विंडोज़ कर लेंगे तो वहां पर आपका सारा वायरस ऑटोमेटिकली हो जाएगा डिलीट। तो आपको सारे अपने डाटे को कर देना है फॉर्मेट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको पूरी डिटेल में बता दी हैं, डीपली बता दी हैं, पहले स्टेप्स भी बता दिए हैं। अगर उससे काम बन जाए तो वेल एंड गुड है, और उसके बाद एंटीवायरस से बन ही जाता है। अगर फिर भी बहुत ज़्यादा वायरस हो तो आप विंडोज़ को जब री इंस्टॉल कर लेंगे, बाकी सारे डाटा को फॉर्मेट कर देंगे, तो आपका कंप्यूटर बहुत अच्छे तरीके से और स्मूथ तरीके से चलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों एंड में यही कहता हूँ, किसी भी वेबसाइट पर आप विजिट करते हो तो सेफली चलिए, जिससे कि आपका पीसी सेफ रहे और आपका डाटा भी रहे सेफ। तो दोस्तों ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लो हिट, तो तभी आपको मिल पाएंगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई नई वीडियोस के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।